जय श्री हरि। बंधुओं, आज का विषय है कि क्या नारद जी कलह प्रिय हैं? सब लोग प्राय ऐसा कहते हैं नारद जी को कि नारद जी झगड़ा पड़वाते हैं। कोई संसार में कोई ऐसा पुरुष होगा ना यदि जिसके कारण झगड़ा उत्पन्न हुआ हो, विवाद उत्पन्न हुआ हो, तो वो कहेंगे ये तो नारद है, नारद। क्यों कि झगड़ा उत्पन्न करवाने पहुंच गया, चुगली कर दी वहाँ पर। तो बंधुओं, क्या ये बात सत्य है कि नारद जी झगड़ा उत्पन्न करवाते हैं? तो आइए दिखाते हैं आपको शास्त्र के माध्यम से श्री हरिवंश महापुराण अध्याय दो में उनतीसवें श्लोक में क्या कहा गया है। कंस कह रहा है सभासदों की ओर मुड़कर, तुम लोग उद्वेग त्याग कर परम आनंद पूर्वक रहो। मुझ जैसे प्रभु के रहते तुम लोगों को देवलोक से भी भयभीत नहीं होना चाहिए। देवर्षि नारद बड़े कौतुकी तथा कलह प्रिय हैं और भेद डालने में तो बहुत पटु हैं। परस्पर घुले मिले दो व्यक्तियों में झगड़ा करा के वे आनंद का अनुभव करते हैं। लोगों को उत्तेजित करते हुए घूमना ही उनका धंधा है। वे अपनी युक्तियों से राजाओं के वैरानल को सुलगाया करते हैं, ऐसा उसने कहा। <clears throat> अब बात यह आती है कि कंस की बात क्यों माने? कंस कोई शास्त्रवेत्ता थोड़ी है जो उसकी बात मानेंगे कि वो देवर्षि नारद जो हैं आग लगाए फिरते हैं। कंस आदि जैसे दुष्ट तो बहुत सारी झूठ बात बोला करते थे, तो स्वाभाविक हैं, हाँ कह सकते हैं। लेकिन एक तो वो भय से ये बात कह रहा है, भय में और इस प्रकार में कई सारी बातें सत्य निकलती हैं। यहाँ उसका हित छुपा हुआ है, तो इसलिए हित, अपने हित के लिए वो सत्य ही बात बता रहा है जो उसे सत्य लग रहा है और जो उसने अनुभव किया है। तथापि लोगों को विश्वास नहीं होगा। तो आइए आगे दिखाते हैं आपको अध्याय चौवन हरिवंश पर्व सातवें श्लोक से देखते हैं क्या कहा गया है। पहले तो आप ये जान लीजिए कि नारद जी जो भी हैं वो कलह प्रिय भले ही हों, लेकिन उनका स्वरूप क्या है। देखिए, नारद जी के शरीर की दीप्ति प्रज्वलित अग्नि के सदृश और उनकी आंखें उदयकालीन सूर्य के सदृश लाल थीं। उनके मस्तक पर वेणी के समान लटकती वामावर्त जटा विराज रही थी। उनका परिधान वस्त्र चंद्र किरणों के समान शुभ्र वर्ण का था। उनके कंधे पर कृष्ण मृगचरण विराजमान था। वे सोने का यज्ञोपवीत पहने हुए थे। उनके हाथों में दंड और कमंडलू था, जिससे वे साक्षात इंद्र के समान दिख रहे थे। उनकी गोद में प्रियतमा सखी के समान प्यारी महती वीणा विराजमान थी। नारद जी संसार में असाधारण रहस्यवेत्ता, उत्पात के धूमकेतु ब्रह्मवादी ऋत्विजों के अगुआ, विद्वान और संगीत शास्त्र में विशेष निपुण के रूप में विख्यात हैं। वे कलह प्रिय तो इतने हैं कि मानो मूर्तिमान कली हों। तो देखिए यहाँ आ गया, वे कलह प्रिय इतने हैं कि मूर्तिमान कलियुग हो। वक्तृत्व गुण में तो वे देवताओं और गंधर्वों को भी पछाड़ चुके हैं। चारों वेद उनकी जिह्वा पर विद्यमान रहते हैं। विशेष करके वे श्रेष्ठ ऋत्विजों के मध्य सामवेद के प्रधान गायक माने जाते हैं। तो बंधुओं, यहाँ नारद जी को यहाँ भी कलहप्रिय कहा है, लेकिन इतनी सारी बातें उनके विषय में। ब्रह्मवादी ऋत्विजों के अगुआ हैं। ब्रह्मवादी, ब्रह्मवादी जो ऋषि होते हैं, जो ब्रह्म की ही स्तुति करते हैं, ब्रह्म का बखान करते हैं, उनके अगुआ हैं, उनके प्रधान हैं वो। और क्या क्या हैं नारद जी? चारों वेद उनकी जिह्वा पर विद्यमान रहते हैं। देवताओं और गंधर्वों को भी शास्त्रार्थ आदि में वक्तृत्व गुण में अर्थात पछाड़ चुके हैं। और ऋत्विजों के मध्य सामदान, सामवेद के प्रधान गायक हैं वो। जैसे जब यज्ञ हो रहा होता है तो उसमें प्रधान हैं, हेड हैं गाने वालों में, वेद गाने वालों में हेड हैं वहाँ पर। और प्रज्वलित अग्नि के समान उनका शरीर है और सूर्य के सदृश उनकी आंखें लाल हैं। तो कुल मिला के वो बहुत ही पूज्य हैं। लेकिन कलहप्रिय क्यों हैं? इतना तो सिद्ध हो गया कि नारद जी कलहप्रिय हैं, लेकिन क्यों हैं? क्योंकि नारद जी को अपने यश कीर्ति की कोई चिंता नहीं है। अनेकों ब्रह्मवादी मुनिगण हैं, ब्रह्मर्षि हैं, देवर्षि हैं, लेकिन नारद जी के समान किसी को भी ये चिंता संभवतः हो यश और कीर्ति की, लेकिन नारद जी को अपने अपमान, यश और कीर्ति की कोई चिंता नहीं, कोई भी चिंता नहीं है। नारद जी की इतनी निंदा साधारण से साधारण हम जैसे मच्छर के समान प्रतिदिन मरने वाले जीव भी उनकी निंदा करते रहते हैं, लेकिन उनको उसकी कोई भी चिंता नहीं है। तो नारद जी संसार हित के लिए, जनहित के लिए, देवहित के लिए, लोक हित के लिए, साधु संतों, ब्राह्मणों, गौओं आदि के हित के लिए, पृथ्वी के हित के लिए अपनी कीर्ति में कलंक स्वीकार कर लेते हैं और वास्तव में झगड़ा वहीं उत्पन्न कराते हैं जहां पर लोक हित हो और इन सब का हित हो, जो अभी पूर्व में बताया गया है। और नारद जी अनायास ही किसी में झगड़ा नहीं उत्पन्न कराते। देवताओं की कार्य सिद्धि जब नहीं हो रही होती है या अथवा इसी प्रकार से अन्य जो कारण होते हैं हितों में, उसके कारण वो ऐसी कोई युक्ति सोचते हैं जिससे कि वो कार्य बन जाए। तो ये था बंधुओं, नारद जी कलह प्रिय हैं या नहीं, लेकिन इससे कोई ये ना सोच ले कि वो कलह प्रिय हैं तो वो अच्छे व्यक्तित्व के स्वामी नहीं हैं, क्योंकि उस, उनके विषय में हमने आपको बता दिया। धन्यवाद। जय श्री हरि।